हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. क्या हाल चाल है? <laughs> जी बढ़िया है। एक इंसान जो बैक टू बैक आपको एंटरटेन करता रहता है, उसकी काफ़ी ज़्यादा खिल्ली भी उड़ाई जाती है कि यार आपने ये गाड़ियाँ तोड़ दी, <laughs> आपने वो गाड़ियाँ तोड़ दी। और जैसे ही मैं आपको ये बात बोलूँगा, he doesn't need any introduction, he is the car breaker, the car crasher Rohit Shetty. और एक के बाद एक हिट देते रहते हैं, क्योंकि इनका फॉर्मूला सिंपल है कि मैं जो भी मूवी बनाता हूँ वो ऑडियंस के लिए बनाता हूँ। उसके अंदर मांस मसाला से लेके, एक्शन से लेके, कॉमेडी से लेके, इमोशन से लेके, गाने वाने, बिल्कुल bright and peppy festive season के लिए मैं बनाता हूँ। और मैं ऑडियंस को खुश करना चाहता हूँ, फैमिलीज़ को खुश करना चाहता हूँ, इसीलिए मैं बनाता हूँ। तो ये जो माइंडसेट है यही अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मेरे ख्याल से पॉजिटिव माइंडसेट है। और इसी पॉजिटिव माइंडसेट से वो Ranveer Singh के साथ हाई ऑक्टेन एनर्जी के साथ एक ऐसी मूवी लेके आ रहे हैं जिसका नाम है सर्कस। और circus itself requires so much of energy. If you look at, we call these people who uh, basically participate and do certain acts for us, uh, तो उनको हम क्या बोलते हैं कि ये जोकर हैं यार, ये तो uh, कलाबाजियाँ करने वाला इंसान है। But these are like supernatural human beings, they have got more skills than any of us put together. If you think, give it a pause and think, तो ये ऐसे ह्यूमन बींग्स हैं जो कुछ भी कर सकते हैं, इनके पास स्पेशल एबिलिटीज़ हैं सो टू से। तो ये है super hero so to say. और यहाँ पर वो क्या कुछ धमाका होने वाला है, यहाँ पर आपको रणवीर सिंह का Ranveer Singh का अलग दो, एक ही एक ही जो पोस्टर इसके रिलीज़ हुए हैं उसके अंदर दो दो Ranveer Singh आपको देखने को मिल गए हैं। तो ये क्या चक्कर है, ये दो कैसे मिल गए हैं, <laughs> ये क्या इनका डबल रोल है यहाँ पर? बहुत मस्ती भरा लग रहा है। और इस मस्ती भरे के बीच में इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड तो चलने नहीं वाला कि भाई कलाबाजियाँ खाते जा रहे हैं। इसके सर्कस के पीछे क्या कुछ होने वाला है, गंभीरता आएगी, जैसे कि हमने गोलमाल के अंदर भी देखा था, परिणीति चोपड़ा के साथ क्या हुआ था, फिर उसके साथ उसको जस्टिस दिलवाने के लिए सब लोग लग लिए थे। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी होगा, कुछ ना कुछ गोलमाल यहाँ पर भी होगा जिसको रिजॉल्व करना होगा, जो एक इंटरेस्ट लेके आएगा। अब इसका Teaser कब आने वाला है? इसका Teaser आने वाला है अट्ठाईस नवंबर यानी मंडे को बारह बजे से पहले पहले दोपहर के ये आपको Teaser देखने को मिल जाएगा, ग्यारह से बारह बजे के आसपास, मोस्ट प्रॉब्ली ग्यारह बजे आपको ये देखने को मिल जाएगा। आ, ये रिलायंस एंटरटेनमेंट पे आपको देखने को मिलेगा जो उनका चैनल है, और साथ ही साथ में Rohit Shetty के जो हैंडल्स हैं इंस्टाग्राम वगैरह पे, Ranveer Singh के हैंडल पे, ये सब लोगों के हैंडल्स पे, और कुछ ट्रेड एनालिस्ट जो आजकल काफ़ी बड़े हो चुके हैं उनको भी बाय डिफ़ॉल्ट ही दे दिया जाता है कि आप भी इसको पब्लिसाइज कर दीजिए। तो मैंने आपको डेट एंड टाइम बता दिया है, आप इंजॉय करना। काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रही है in a sense that when you are slightly down and out so to say, क्योंकि हिंदी मूवीज़ कुछ कुछ ही चल रही हैं। दृश्यम टू ने अच्छा काम किया है, अभी भेड़िया ने भी अच्छा काम कर लिया है, तो ब्रह्मास्त्र ने बीच में अच्छा काम किया, लेकिन लार्जली वो थोड़ा सा डोल्ड्रम्स के अंदर ही है। तो ऐसी मूवी की ज़रूरत है जो थोड़ी मासी भी हो, एंटरटेनिंग भी हो और at the same time family oriented भी हो। तो सर्कस से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं मुझे पर्सनली। तो आपको क्या लगता है कि सर्कस से आप क्या और एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना। बहरहाल अभी कल जब Teaser आएगा तो उसका reaction और उसका review आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। Bye bye.